ये है एसएमपी झारखंड और आप देख रहे हैं SMP news jharkhand. हकीकत है तो दिखेगा। नमस्कार, एसएमपी news jharkhand में आप सभी का स्वागत है। खबरों में क्या है आज खास, देखिए एसएमपी न्यूज के साथ। होमगार्ड के जवानों में ओहापोह की स्थिति बनी। आपको बताते चलें कि माननीय मुख्यमंत्री झारखंड हेमंत सोरेन ने मधुपुर के चुनावी सभा में होमगार्ड, पारा टीचर, पुलिसकर्मी एवं अन्य के संबंध में विचार करने की बातें कही। तो वहीं देखा जा रहा है कि होमगार्ड के जवान जो पिछले 8 मार्च से धरना पर बैठे हैं, उनमें एक आशा की नई किरण जगी है। ऐसे में कुछ लोग माननीय मुख्यमंत्री की बातों को अमल करना चाहते हैं, तो वहीं सैकड़ों जवान जेल भरो आंदोलन को लेकर तैयारी में जुटे हुए हैं। ऐसी सूचनाएं छनकर आ रही है कि धरना स्थल पर बैठे होमगार्ड के जवान अपने परिजनों को लेकर जेल भरो आंदोलन में हिस्सा लेने वाले हैं, जो तस्वीरों के माध्यम से देखा जा सकता है। ट्रेनों में भर भर कर होमगार्ड के जवान राजधानी की धरती पर पहुंच रहे हैं। ऐसे में देखा जा रहा है कि होमगार्ड के जवान आपस में ही बटे हुए नजर आ रहे हैं। तो क्या सही में होमगार्ड के जवान आपस में बटे हुए हैं या नहीं? हालांकि इन खबरों से हम आपको पहले भी अवगत करा चुके हैं कि चाईबासा के नेतृत्वकर्ता ने क्या कहा था। हालांकि SMP news jharkhand के होमगार्ड जवानों के अंदरूनी मामले में किसी भी प्रकार का टिक्का टिप्पणी करने से बचता आ रहा है। अब देखने वाली बात यह होगी कि होमगार्ड के जवानों का अगला कदम क्या होगा। जैसा कि कुछ जिला के जवानों का कहना है कि आज हम जेल भरो आंदोलन का कार्यक्रम करेंगे और कुछ का मानना है कि नहीं, हम 17 तारीख तक इंतजार करेंगे। फिर भी कुछ जिलों से होमगार्ड के जवान जब ट्रेन से चले तो क्या भेजा संदेश, आइए सुनते हैं और देखते हैं खबर को विस्तार से। वहीं एक बार आइए सुनते हैं फिर से मुख्यमंत्री ने चुनावी सभा से क्या कहा था।
और हमको कुछ कुछ खबर आ रहा है, उस पर भी हम लोग आगे बढ़ेंगे, चुनाव खत्म होने दीजिए। और साथ साथ में यहां पर हमारे राज्य में बहुत सारे इकाई हैं जो सरकार का अभिन्न अंग बनकर के काम कर रहे हैं। कहीं पारा टीचर, कहीं अनुबंध कर्मी, कहीं कई तरह के संवर्ग में यहां लोग काम कर रहे हैं। जो भी यहां उपस्थित हमारे अनुबंध कर्मी, पारा शिक्षक हो या सिपाही हो या होमगार्ड के लोग हो, आप लोगों ने जिस आशा उम्मीद के साथ 2019 में भारतीय जनता पार्टी को उखाड़ कर फेंका है, उस उम्मीद को 20 वर्ष तक आपने जो दर्द झेला है, उस दर्द को आप एहसास करें और अपनी उम्मीद को ना टूटने दें। ये आपका सरकार है, आप इस गद्दी में बैठे हैं और आपके अधिकार की ही निर्णय होगी। वक्त आते आते बहुत सारे दर्दों का निवारण हम करने जा रहे हैं।
Jharkhand home guard welfare association के तत्वाधान में 8 मार्च से विधानसभा के समक्ष जो धरना का कार्यक्रम चल रहा है, लेकिन सरकार जो है मधुपुर के चुनाव में व्यस्त है। लेकिन आज पूरे राज्य के एक एक गिरक्षक अपने बच्चों को भी लेकर, आप देख रहे होंगे छोटे छोटे बच्चे को भी लेकर आज पूरे राज्य के एक एक गिरक्षक भाई बहन ये मन बना लिए हैं कि आज जेल भरो अभियान जो है सरकार को आज हम लोग को किसी भी कीमत में आज जेल में लेना होगा। ये समर्पित होकर जमशेदपुर के 1000 से ज़्यादा संख्या में गिरिरक्षक भाई बहन आज रांची के ट्रेन में बैठ चुके हैं और उनका ये मन बन चुका है कि मैं सरकार को आज अपनी गिरफ्तारी दूंगा, ताकि सरकार जो है हम लोग के विषय में बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही है, मधुपुर के चुनाव में व्यस्त है। माननीय मुख्यमंत्री जी से हम लोग आग्रह और निवेदन करते करते आज आंदोलन का 1 महीना 4 दिन हो चुका, लेकिन कोई रुझान अभी तक सरकार के प्रति होमगार्ड जवानों के लिए नहीं है। दोस्तों, आज हम लोग रांची के लिए पूरे 1000 से ज़्यादा परमंडलीय सचिव विनय कुमार सिंह अपने दल बल के साथ रांची के लिए हम लोग प्रस्थान कर रहे हैं। जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड। कोल्हान परमंडलीय सचिव विनय कुमार सिंह। चलिए दीजिए।
जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद।
पूरा देखिए, देखिए पूरा मारिए इसको। खुल जाइए, खुल जाइए, खुल जाइए, सब मारिए।
तो साथियों, आप लोगों ने देख लिया और हमारे प्रदेश अध्यक्ष रवि मुखर्जी भी आपके बीच है। ना रवि मुखर्जी कहीं हटा है, ना राजीव तिवारी कहीं हटा है, ना जनाब बाड़ा कहीं हटी है, और ना शिव पूजन मेहता हटे, ना मुकेश कुमार हटे, ना हमारा होमगार्ड का जवान हटा है। कल आंदोलन होगा तो होगा, आंदोलन होगा तो होगा।
सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के वसूलों से, और खुशबू आ नहीं सकती बनावटी कागज के फूलों से। करत करत अभ्यास ते जड़मती हो सुजान, और रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। सतसैया के दो हरे, सतसैया के दो हरे अरुणावि के तीर, और देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर। होमगार्ड को अगर कोई छोटा समझ रहा है तो वो इसकी सबसे बड़ी भूल है। होमगार्ड सरकार बनाना भी जानता है और सरकार को बिगाड़ना भी जानता है।
शिवपूजन मेहता जी को कि यूं बैठकर इंतजार कर लेंगे, यूं बैठकर इंतजार कर लेंगे, मंदिर में पाठ कर लेंगे, मस्जिद में नमाज पढ़ लेंगे, लेकिन जेल भरो आंदोलन करेंगे तो मेहता जी के साथ करेंगे।
धन्यवाद मेरे भाई। ठीक है, जेल भरो आंदोलन होगा, इसमें कोई दुमत नहीं है, लेकिन यहाँ केंद्रीय कमेटी के कितने सदस्य अभी उपस्थित हैं उसको हम देखना चाहते हैं, और बोकारो जिला के कितने जवान यहाँ पर हैं उसको भी देखना चाहते हैं, और रांची जिला के जवान को भी देखना चाहते हैं। फिर फैसला होगा, क्योंकि कोई पानी तूफान से लड़ के यहाँ पर गुजर बसर कर रहे हैं, कोई जाके सोफा सेट में जाके आराम फरमा रहे हैं। ऐसा होना चाहिए? हमें 1 घंटा के अंदर वो हुजूम देखना है, बोकारो जिला का जवान को भी देखना है और रांची जिला का जवान को भी देखना है, उसके बाद डिस्कस होगा।
एकदम सही बोले।
क्योंकि हम लोग जब 35-36 दिन रह सकते हैं तो क्या उनका फर्ज नहीं बनता है? कैसा पत्थर दिल है वो, जो कि हम लोग का भावना को समझ नहीं पा रहे हैं। और किसी का कंधे पर बंदूक रख के गोली चलाने का प्रयास बिल्कुल न किया जाए। मैं पीठ पीछे वार करने वाला जवान नहीं हूं। कल हो गया तो हो गया, लेकिन 1 घंटा के अंदर आप संख्या दिखाना होगा आपको पंडित जी। अगर आप सही जवान हैं तो 1 घंटा के अंदर दिखाइए। और मेरा जवान को देखिए, 35 दिन से डेली यहाँ पर हैं उपस्थित, आप जाके देख सकते हैं। सिर्फ जुबान से नहीं होना चाहिए, कथनी और करनी में बहुत अंतर होता है। आप करके भी दिखाइए, कह के नहीं होगा काम ऐसा में ना, आप बच जाइएगा और हमारे जवान फंस जाएंगे। आप 1 मिनट रुकिए, आप बहुत दिन बोल चुके हैं, आप तो सबसे पहले बहिष्कार कर चुके हैं ना, दिखा रहे हैं ना बहिष्कार करके। हाँ, आपका जवान कहाँ कहाँ पर है आप दिखाइए तुरंत अभी। और मेरा जवान को चलिए हम दिखाते हैं।
आप जितना बोल रहे हैं उतना बोलिए ना, आप जो बात रख रहे हैं वो बात रखिए।
नहीं, हमको अभी संख्या देखना है। किसी का कंधा पे बंदूक रख के कोई नहीं चलाएगा। क्या हम जंगली हैं? आप लोग शहर के हैं, उसका मतलब हम लोग गांव के हैं तो जंगली हैं। जैसा आप नचवाएंगे वैसा हम लोग नाचेंगे। क्या जवानों, सही बात है या गलत है? अभी बोलिए आप लोग।
होमगार्ड एकता जिंदाबाद,
हमारा हक के लिए घर है। ये भी बात हुआ था, जब मेरा जवान आएंगे तो पूरा पंडाल को ढक देंगे। कब ढकेंगे वो?
कल के बाद।
कल के बाद।
हो जाने के बाद ढकेंगे।
बहुत सुने, बहुत देखे, बहुत अनुभव किए। ऐसा मेरा रिकॉर्ड नहीं है कि मैं 8 तारीख से अभी तक यहाँ अनुपस्थित हूँ। अगर कोई माई का लाल कह दे कि मैं अनुपस्थित था तो मैं अपना सर झुका लूंगा। क्या एक दिन दो दिन के लिए यहाँ पे ऐसा आता है कि किसी का बारात आया है, भोजन को किए और पीठ दिखा के चल दिए? ऐसा नहीं होना चाहिए। हमको बोकारो जिला का भी जवान अभी दिखना चाहिए और रांची जिला का जवान को भी हम अभी देखना चाहेंगे कितना जवान है। सिर्फ दिल हाँकने से नहीं होता है। मेरा बात बुरा लगे तो लगे, लेकिन जो फैक्ट बात है मैं बोल दिया।
आगे आपको क्या बोलने
अगर मैं गलत हूं तो मुझे सजा दी जाए।
आगे बोलने दिया जाए।
हो गया।
आगे बोलने दिया जाए।
हो गया। अगर पूरे jharkhand से आए सभी भाइयों बहनों को ऐसा लग रहा है कि रांची जिला कुछ नहीं कर रहा है, तो मैं आप सबों से करबद्ध निवेदन करता हूं कि मैं जब भी आप लोग बोलिएगा यहाँ से जाने के लिए तैयार हूं। आप लोग अपना संघर्ष एवं लड़ाई को लड़ सकते हैं, आप लोग आजाद हैं। लेकिन मैं एक बात फिर बोलूंगा कि अगर आप लोगों को ऐसा लगा कि रांची जिला हम लोग से गद्दारी किया, तो मैं पूरे jharkhand के जवानों से ये कहना चाहता हूँ कि कोई भी ऐसा जिला नहीं है जिसका जवान मेरे jharkhand में रांची जिला में नहीं खट रहा हो। कोई भी ऐसा जिला का जवान नहीं है जो रांची जिला में ड्यूटी नहीं कर रहा है। कोई ऐसा जिला है तो उसका नाम बताया जाए।
तो अपना ख्याल रखें, क्योंकि आपसे हैं हम। लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। धन्यवाद, जय हिंद।